पहले और दूसरे चरण की वोटिंग हो चुकी है, क्या आपके पास फीडबैक है, कितनी सीटों पर आप जीत रहे हैं? ईमानदारी से, पॉलिटिकल बयान नहीं। तो आपके हिसाब से नौ में से छः, पाँच छः सीटें जीत रही है हमारी,
निश्चित रूप से जीतना चाहिए। तीन तो कांग्रेस ही जीत जाएगी।
तो मोदी फैक्टर काम नहीं कर रहा है क्या?
नहीं, मुझे नहीं लगता कि कोई मोदी फैक्टर, मोदी के तो खिलाफ अभी लोग बात कर रहे हैं।
ये मोबाइल समीकरण कितना इंटैक्ट नजर आया पहले और दूसरे फेज में?
नहीं, पूर्णिया को अगर हटा दीजिए तो बाकी सभी जगह मतदाता एक साथ है।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है। आपके अपने सपनों का आशियाना।
तो मेरे साथ हैं कांग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष akhileshsingh जी। अखिलेश जी, बहुत विलंब से आपकी पार्टी के कैंडिडेट का नाम घोषित हुआ, लेकिन अब युद्ध स्तर पर चुनाव तैयारी में आप जुट गए हैं, क्या रिस्पांस मिल रहा है?
नहीं, मुझे तो इस बार परिवर्तन दिखाई पड़ रहा है। हर जगह भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों के खिलाफ, जनता दल यू के उम्मीदवारों के खिलाफ एक आक्रोश और गुस्सा दिखाई पड़ रहा है। तो मुझे लगता है कि निश्चित रूप से यहाँ महागठबंधन के प्रत्याशियों की स्थिति अच्छी रहेगी।
पहले और दूसरे चरण की वोटिंग हो चुकी है, क्या आपके पास फीडबैक है, कितनी सीटों पर आप जीत रहे हैं? ईमानदारी से, पॉलिटिकल बयान नहीं।
देखिए, तीन सीट हम लड़े हैं दूसरे चरण में। पहला चरण में तो मेरा कोई नहीं था, लेकिन राष्ट्रीय जनता दल के उम्मीदवार जहाँ भी लड़े मजबूती से लड़े हैं। चार पहले हुआ, पाँच अभी हुआ। तो इसमें कांग्रेस तो लगता है कि तीनों ही जगह जीतेगी। वहाँ बांका में जयप्रकाश जी की स्थिति सब लोग अच्छा बोल रहा है। पूर्णिया थोड़ा कमज़ोर लोग बोल रहे हैं, क्योंकि वोटों का बंटवारा हुआ है पप्पू जी और बीमा भारती में, तो इस वजह से वहाँ एक ये लग रहा है। तो बाकी तो जो लगता है कि सेवेंटी एट्टी परसेंट सीटों पर महागठबंधन के उम्मीदवार जीत जीत रहे हैं।
मतलब आपके हिसाब से नौ में से छः, पाँच छः सीटें जीत रही है हमारी,
निश्चित रूप से जीतना चाहिए। तीन तो कांग्रेस ही जीत जाएगी।
तो मोदी फैक्टर काम नहीं कर रहा है क्या?
नहीं, मुझे नहीं लगता कि कोई मोदी फैक्टर, मोदी के तो खिलाफ अभी लोग बात कर रहे हैं। सब लोग बात कर रहे हैं दो करोड़ नौकरी का, सब लोग बात कर रहे हैं कि पंद्रह लाख खाता में आया नहीं, बेरोजगारी अपने चरम पे है, महंगाई अपने चरम पे है, तो किस बात का मोदी फैक्टर?
ये मोबाइल समीकरण कितना इंटैक्ट नजर आया पहले और दूसरे फेज में?
नहीं, पूर्णिया को अगर हटा दीजिए तो बाकी सभी जगह मतदाता एक साथ है।
अब जो तीसरा चरण, चौथा चरण आगे होने वाला है बहुत जल्द, उसमें क्या संभावनाएं हैं? क्या पहले और दूसरे चरण की तरह ताकत दिखा पाएंगे आप लोग?
जैसे जैसे उत्तरोत्तर चुनाव बढ़ रहा है, उसमें सरकार के लिए कठिनाई बढ़ रही है, मोदी जी के लिए कठिनाई बढ़ रही है।
राहुल गांधी का यात्रा का कुछ असर दिख रहा है?
नहीं, निश्चित रूप से दिख रहा है। खास करके अल्पसंख्यक बिरादरी में, बैकवर्ड कास्ट में एक गोलबंदी हो रही है।
और जो अगड़ी जाति के लोग हैं वो किस हद तक आप लोगों का साथ दे रहे हैं कांग्रेस पार्टी का साथ?
नहीं, कांग्रेस के लिए तो सबसे नेचुरल चॉइस है।
हम लोग के टिकट बंटवारे में भी आपने देखा होगा कि हम लोग तो 33 परसेंट से ज़्यादा अपर कास्ट को दिए हैं। भागलपुर, बेतिया और महाराजगंज तीन उम्मीदवार हैं, दो अल्पसंख्यक दिए हैं, दो दलित दिए हैं, दो बैकवर्ड कास्ट के लोग लड़ रहे हैं।
तेजस्वी यादव ने भी एक नया प्रयोग किया है, सोशल इंजीनियरिंग की है और दो कुशवाहा को दिया, माने यादवों की संख्या थोड़ा कम कर दी, मुसलमानों की भी संख्या कुछ कम हुई है और अति पिछड़ों को ज़्यादा तरजीह दी है।
अति पिछड़े और कुशवाहा समाज को निश्चित रूप से उनका जो प्रयोग है वो सफल भी हुआ है और दो नहीं हुआ है कुशवाहा तो हमको लगता है पाँच छः लोग हो गए। हम लोगों ने भी पटना में कुशवाहा को लड़ाने का काम किया है। तो टोटल अगर आप देखिएगा, सीपीएम से कुशवाहा लड़ रहे हैं, माले से कुशवाहा लड़ रहे हैं और तीन राष्ट्रीय जनता दल के कुशवाहा हैं। तो छः सात सीट पर कुशवाहा बिरादरी के लोग हमको तो लगता है हाईएस्ट होगा, ज़्यादा भी उतना नहीं लड़ रहा है।
तो पहले चरण में भी दो सीटों पर कुशवाहा उम्मीदवार थे, कितना अंतर पड़ा?
दोनों दोनों की स्थिति मजबूत है। वैसे तो परिणाम जब आएगा तब आप लोग बताइएगा, लेकिन दोनों बहुत मजबूत लड़ाई में वहाँ है।
मैंने जो रैंडम सर्वे किया है इन नौ सीटों का और कवर भी किया है वोटिंग तक, चुनाव प्रचार से लेकर वोटिंग तक, महागठबंधन के खाते में जा रही हैं गारंटेड, लेकिन बाकी सीटों पर संशय बना हुआ है।
नहीं तो आप, मैं, मेरा जो आकलन है मैं अपना बता दिया, आपका जो आकलन है वो आप बता रहे हैं, बाकी परिणाम का प्रतीक्षा किया जाए।
तो आप सुन रहे थे akhileshsingh को, ये कह रहे हैं कि महागठबंधन लोकसभा चुनाव में दो चरणों के जो मतदान हुए हैं उसमें एनडीए से आगे है और ये सच्चाई है कि पहले और दूसरे चरण के चुनाव के दौरान, वोटिंग के दौरान कांटे की लड़ाई दिखी है सभी सीटों पर। अब आगे क्या होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा।